Hey guys, welcome back to my YouTube channel Arihant lecturer. Guys आज की इस वीडियो में हम class 10th Hindi का बिल्कुल वायरल पेपर के बारे में बात करेंगे। 110% अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक नहीं देखते हो तो आप बाद में बहुत ज्यादा पछताओगे, क्योंकि ये पेपर आपकी बोर्ड एग्जाम में 22 फरवरी 2024 को आने वाला है। ठीक है, तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप भी अगर अपने बोर्ड एग्जाम में हिंदी में 70 नंबर लाना चाहते हो तो आपने एक सही वीडियो पे क्लिक किया है। अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को एंड तक वॉच कर लेना। 110% ये जो पेपर है ना, ये बिल्कुल वायरल पेपर है और यही अगर आप जिस दिन पेपर दे कर आओगे, कहो कि हाँ सर इसमें से पूरा का पूरा क्वेश्चन हमारे बोर्ड एग्जाम में आया था। ये है आपका 22 फरवरी का वायरल पेपर। ठीक है, तो इस वीडियो को आप एंड तक जरूर से जरूर वॉच कर लेना। सबसे पहले पेपर मिलेगा तो यहाँ पे अनुक्रमांक रहेगा, यहाँ पे नाम अपना डाल लेना। ये होता है आपके हिंदी का कोड और ये होता है पेपर कोड। ठीक है, और यहाँ पे 2024 हिंदी का पेपर आपको समय 3 घंटे 15 मिनट का दिया जाता है और पूर्णांक आपको 70 का होता है। ठीक, तो यहाँ पे हमारा शुरू होता है सबसे पहले खंड अ बहुविकल्पी प्रश्न, जो कि हमारे बोर्ड में 20 मार्क्स के पूछे जाएंगे, जिसका उत्तर हमें ओएमआर सीट पर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले हमारे क्वेश्चन में दे रखा है कि प्रेमचंद घर में जीवनी के रचयिता है। ठीक है, प्रेमचंद घर में जीवनी के रचयिता कौन है? ये एक क्या है, कहानी है। इसके जो रचयिता वो कौन है? शिवरानी देवी, मुंशी प्रेमचंद, अमृत राय, यशपाल। ठीक है, तो प्रेमचंद घर में जीवनी के रचयिता यानी ये क्या है, एक रचना है, इस रचना के रचयिता कौन है ये हमसे पूछ रखा है। तो आप इसके जो रचयिता वो शिवरानी देवी जी हैं। कौन है? शिवरानी देवी। आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। एंड दूसरा है अशोक के फूल। ठीक है, क्या है अशोक के फूल? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रचना है। के लेखक है Acharya Ramchandra Shukla, doctor Hazari Prasad Dwivedi, doctor Nagendra, doctor Shyam Sundar Das. ठीक है, तो इसके जो अशोक के फूल ये काफी प्रसिद्ध रचना है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्विवेदी की। ठीक है, सॉरी डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी की, ये वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट है यहाँ पे कि अर्धनारीश्वर किस विधा की रचना है। यहाँ पे विधा पूछ रखा है, क्या पूछ रखा है हमसे? विधा पूछ रखा है। तो इसमें कौन सी विधा है? निबंध विधा है कि कहानी है कि नाटक है कि एकांकी है? ठीक है, तो देखो जो अर्धनारीश्वर है ये क्या है, एक तरह का निबंध विधा है। क्या है? निबंध रचना है। तो ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट कि अतीत के चलचित्र, अतीत के चलचित्र लेखक का नाम क्या है? शिवानी है कि मृदुला गर्ग है कि महादेवी वर्मा है कि शिवरानी देवी है? ठीक है, तो ये महादेवी वर्मा अतीत के चलचित्र इनकी काफी प्रसिद्ध रचना है, तो ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गबन के लेखक है, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद, प्रेमचंद, यशपाल, अज्ञेय। तो देखो जो आपके गबन के रचयिता है वो आपके प्रेमचंद है, मुंशी प्रेमचंद गबन के रचयिता है, ठीक है। गोदान गबन इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। नेक्स्ट है कि आंसू के रचनाकार, किसके रचनाकार? आंसू के रचनाकार जयशंकर प्रसाद है कि पद्माकर है कि महादेवी वर्मा है कि निराला है, ठीक है। तो आप जानते हो कि जो आंसू के रचनाकार है ये क्या है? जयशंकर प्रसाद की रचना है। आंसू किस विधा की रचना है ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बतानी है, कभी-कभी ये भी पूछ देता है। एंड आपके जितने भी क्वेश्चन करेक्ट होते हैं इस वीडियो में आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि सर मेरा इसमें से 20 में से 15 क्वेश्चन सही हुए, 17 क्वेश्चन सही हुए, जितने भी हुए आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बतानी है, ठीक है। अब यहाँ पे है कि चिंतामणि कवि है, किस काल के कवि है? वीरगाथा काल के, कि भक्ति काल के, कि रीति काल के, कि आधुनिक काल के, ठीक है। तो देखो जो ये चिंतामणि थे वो रीति काल के कवि माने जाते हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर सी एक्यूरेट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है आठवां नंबर, कवि प्रिया, काफी फेमस रचना है भाई कवि प्रिया, ठीक है। तो ये कवि प्रिया के रचयिता कौन है? केशव दास है, बिहारी है, भूषण है, देव है, ठीक है। तो ये कवि प्रिया के रचयिता केशव दास जी है, ये इनकी काफी प्रसिद्ध रचना है। ऑप्शन नंबर ए आपका एक्यूरेट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन वॉच करते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि महादेवी वर्मा की रचना है, ठीक है, दीपशिखा है कि यामा है कि निहार है कि ये सभी है। तो आप ये जानते हो, आपने पढ़ा भी होगा कि दीपशिखा भी महादेवी वर्मा की रचना है, यामा भी है, निहार भी है, यानी कि ये सभी, ठीक है। आपके बोर्ड एग्जाम में ये सभी वाला जब ऑप्शन आता है तो ये हमेशा सही होता है, ठीक है, ये सभी वाला। युगांत के रचनाकार है तो निराला जी हैं कि जयशंकर प्रसाद है कि महादेवी वर्मा है कि सुमित्रा नंदन पंत है। तो देखो सुमित्रा नंदन पंत ही युगांत के रचनाकार है, ये इनकी काफी प्रसिद्ध रचना है। तो ऑप्शन नंबर आपका डी एक्यूरेट हो जाएगा। यहाँ पे हंसी हंसी गोपी फिर हंसे मनहु पिए सी भांग, उपयुक्त पंक्ति में कौन सा रस है। अब यहाँ पे हंसना आ ही गया है, गोपी फिर हंसे आ गया है, मनहु पिए सी भांग, यानी इस तरह से हंस रही है गोपिका जैसे मन में भांग पी ली हुई है। तो यहाँ पे जाहिर सी बात है कि हंसी की बात आ रही है, तो यहाँ पे शांत रस होगा कि हास्य रस होगा कि करुण रस होगा कि वीर रस होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा रस होगा? हास्य रस, आपका ऑप्शन नंबर बी एक्यूरेट हो जाएगा। एंड यहाँ पे ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन दे रखा है कि निम्नलिखित में सममात्रिक छंद होता है, ठीक है, दोहा में होता है कि रोला में होता है कि सोरठा में होता है कि बरबई में होता है। तो आपका जो रोला होता है ये सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती है ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बतानी है। मैं भी देखूं कि आपकी तैयारी कैसी है और आप क्या तैयार कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे तेरह नंबर क्वेश्चन है, थर्टीन नंबर, उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप होने पर अलंकार होता है, ठीक है। उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, यमक अलंकार। तो यहाँ पे आप जान लो कि जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप होता है वहां पे रूपक अलंकार होता है, ठीक है, जैसे चरण कमल बंदो हरिराई।
और यहाँ पे यहाँ पे आपका चौदह नंबर क्वेश्चन, अध्यक्ष में प्रयुक्त उपसर्ग है। अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग, उपसर्ग मतलब आगे जुड़ा हुआ शब्द। जैसे यहाँ पे अगर अपकार की बात किया जाए तो अपकार में अगर उपसर्ग पूछेगा तो अप जो है हमारा ये क्या लगा हुआ है, उपसर्ग, यानी आगे लगकर बना हुआ कोई एक वर्ड जो होता है उसे हम उपसर्ग कहते हैं। तो यहाँ पे अध्यक्ष में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है, अ है कि अध है कि अधि है कि अधि है, ठीक है, क्या होगा हमारा ये हमको बताना है। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा ये अधि, ठीक है, अधि। ये किस तरह से बना, जैसे आपने संधि अगर पढ़ा होगा ना, तो जब भी आधा आधा ध आता है तो वो इस वहां पे ई की मात्रा लग जाती है, तो उसी संधि के हिसाब से इसमें अधि का प्रयोग किया गया। देख लो बोर्ड एग्जाम में किस तरह के यानी कि आपको देते हैं, ठीक है, अपकार उपकार नहीं देंगे, इस तरह के देंगे कि थोड़ा आपको माइंड लगाना पड़े। एंड नेक्स्ट है कि कौन सा शब्द रूप तीनों लिंगों में एक समान बनता है, ठीक है। ये देखो क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है और कैसा पूछ रखा है क्वेश्चन आपसे। यहाँ पे है आपका क्या, तयो है, तस्य है कि ताभ्य है कि तस्मीन है, ठीक है। तो आपने जब देखा होगा ये इसका रूप, ये तीनों रूपों, ठीक है, तो आपका जो तयो होता है ये तीनों विभक्तियों में काम करता है, तीनों लिंगों में एक समान बना रहता है, ठीक है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता। अमीर गरीब में समास है, अब यहाँ पे देख लो ना, ट्रिक बताऊंगा, द्विगु समास है कि द्वंद्व समास है कि अव्ययीभाव समास है कि कर्मधारय समास है, ठीक है। इसलिए मैं वीडियो कहता हूं कि आप वॉच फुल वॉच किया करिए, स्किप मत किया करिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीजें छूट जाती है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप तुरंत वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि इससे मैं मोटिवेट होता हूं और आपके लिए एक अच्छे अच्छे model paper, real paper, viral paper लेकर आता रहता हूं। तो यहाँ पे है अमीर गरीब में समास है, द्विगु है कि द्वंद्व है कि अव्ययीभाव समास है कि कर्मधारय समास है, ठीक है। तो देख लेना आप, जब भी आपका अमीर गरीब यानी दो शब्दों के बीच ये डैश लगा हो, ठीक है, क्या लगा हो, इस तरह का डैश जो लगा है ना, ये डैश लगा हो तो वहां पे हर समय द्वंद्व समास होता है, यानी इसमें और शब्द का लोप होता है। जिससे अमीर गरीब, तो हम इसको क्या कहेंगे, अमीर और गरीब, तो इसमें और शब्द का लोप होता है तो वहां द्वंद्व समास होता है। ऑप्शन नंबर आपका बी एक्यूरेट होगा। एंड सत्रह नंबर क्वेश्चन की आग शब्द का पर्यायवाची है, अग्नि, अनल, पावक, ये सभी, अग्नि, आग, अनल, पावक, कृष्णाम, ये क्या है सभी आपके इसके आग के पर्यायवाची शब्द है। तो अग्नि भी होगा, अनल भी होगा, पावक भी होगा, ये सभी होगा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है अट्ठारह नंबर कि निम्नलिखित वाक्यों में सरल वाक्य क्या कौन सा है। सोहन खाना खाता है, बाजार जाओ और कुछ फल लाओ, पढ़ोगे तो पास हो जाओगे, शिक्षक ने कहा कि कल अवकाश होगा। इसमें हमको क्या बताना, सरल वाक्य, तो सोहन खाना खाता ये सबसे सरल वाक्य है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ये आपका करेक्ट हो जाएगा। एंड यहाँ पे उन्नीस नंबर, मोहन द्वारा सुबह दोपहर के राग बखूबी गाए जाते हैं, वाक्य में कृतिवाच्य में परिवर्तन है।
तो यहाँ पे मोहन सुबह दोपहर की राग बखूबी गाएगा, मोहन सुबह दोपहर की राग बखूबी गा रहा है, मोहन द्वारा सुबह दोपहर की राग बखूबी गाए गए, मोहन सुबह दोपहर की राग बखूबी गाता है। तो यहाँ पे आपको देखना है कि मोहन द्वारा सुबह दोपहर की राग बखूबी गाए जाते हैं, यानी प्रेजेंट इंडिफिनिट में बात कर रहा है, तो इसमें से आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। देखो मोहन सुबह दोपहर की राग बखूबी गाता है, ता है ती है, ठीक है, तो आपका ये प्रेजेंट इंडिफिनिट है, तो ऑप्शन नंबर डी एक्यूरेट होगा, ठीक है। And next question twenty number है कि बाग में कुछ महिलाएं बैठी हैं, रेखांकित पद का परिचय है, यानी इस रेखा के इस वर्ड के नीचे एक लाइन खींची गई है, इस लाइन का आपको इंट्रोडक्शन यानी परिचय को क्या होगा बताना है, ठीक है। क्रिया अकर्मक एकवचन स्त्रीलिंग भूतकाल, क्रिया सकर्मक एकवचन स्त्रीलिंग भूतकाल, क्रिया अकर्मक बहुवचन स्त्रीलिंग भूतकाल, क्रिया सकर्मक बहुवचन स्त्रीलिंग भूतकाल, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर क्रिया है, ये क्या है, एक तरह की बैठी है यानी क्रिया कर रही है, अकर्मक है, बहुवचन है, स्त्रीलिंग है, भूतकाल है, तो ऑप्शन नंबर आपका सी एक्यूरेट हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि आपका पेपर कैसा आएगा बोर्ड एग्जाम में, कैसे आपको उन प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं। और 110% अगर इस ट्रिक से लिख कर आओगे तो आपके एक भी नंबर, एक भी नंबर नहीं कटेंगे, ठीक है। एक भी नंबर आपका नहीं कटने दूंगा मैं एग्जाम में, इसलिए मैं आपके लिए मेहनत करता हूं रातों दिन। सबसे पहले है कि खंड ब वर्णनात्मक टाइप के प्रश्न, मैं खुद कॉपी चेक करता हूं और चीजों को एनालाइज करता हूं कि कहाँ पे नंबर कटेंगे, कहाँ पे नंबर बोनस मिलेंगे, कहाँ पे प्लस पॉइंट होंगे। तो यहाँ पे सबसे पहला और important, very very important question है, ठीक है। आपने अगर देखा होगा तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक प्राचीन विद्वान का वचन है, कभी कभी ये हटाकर विश्वासपात्र मित्र से भी दे देता है, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक प्राचीन विद्वान का वचन है कि विश्वास पात्र मित्र से बड़ी रक्षा रहती है, जिसे ऐसा मित्र मिल जाए उसे समझना चाहिए कि खजाना मिल गया। विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषध है। हमें अपने मित्रों से आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों से हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्टि करेंगे। जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे तब हमें सचेत करेंगे, जब हम हतोत्साही होंगे तब हमें वो उत्साहित करेंगे। अब हमें सबसे मेन चीज है इसमें कि इसमें तीन क्वेश्चन देते हैं एंड तीनों क्वेश्चन जो होते हैं आपके छह नंबर के होते हैं, ठीक है। यहाँ से छह मार्क्स पाना बहुत ही मुश्किल का काम होता है क्योंकि इसी में आपके नंबर कट जाते हैं, ठीक है। तो उपयुक्त गद्यांश का हमें सबसे पहले क्या पूछ रखा है, संदर्भ पूछ रखा है। अब इसके लिए हमें कॉपी पर जाना होगा एंड संदर्भ को राइट करना होगा एंड राइट करने के बाद उसको सही तरीके को फॉलो करना पड़ेगा। आइए चलते हैं नोट ये आपका आंसर शीट। यहाँ पे खंड ब के लिए हमने आंसर शीट पे गया एंड हमें ट्वेंटी ट्वेंटी वन नंबर का क्वेश्चन का आंसर राइट करना है। तो यहाँ से सबसे बड़ी चीज ये होती है कि हमें संदर्भ लिखना है, ठीक है। संदर्भ के लिए हमें क्या पता होना चाहिए, पाठ का नाम पता होना चाहिए एंड लेखक का नाम पता होना चाहिए। अगर ये दो चीजें पता है तो आपको दो नंबर लाने से कोई नहीं रोक पाएगा, ठीक है। और इसके लिखने का टेक्निक क्या है, ये चीजें आप देख लो।
देखो यहाँ पे रखा संदर्भ लिखना है, तो हम जान गए यहाँ पे मित्र वगैरह आया हुआ है, मित्र आया हुआ है, ठीक है, विश्वास पात्र मित्र है, तो ये मित्रता पाठ से लिया गया और इसके जो लेखक है आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। तो इसके लिए हम यहाँ पे कॉपी पर आए और यहाँ पे खंड ब डाल दिया, वर्णनात्मक टाइप के प्रश्न, और यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या हमको डालना है, ठीक है। और गद्य हम करें तो गद्य लिखेंगे, एक प्राचीन विद्वान डैश उत्साहित करेंगे। ये चीजें हमको सबसे पहले हिंट्स डाल लेना है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में ना दो चीजें देती है, आपके दो गद्यांश देता है, इसके बाद एक अथवा है इसके नेक्स्ट पेज पे, तो ये एग्जामिनर को पता चलता है कि आपने किस गद्यांश का आंसर राइट किया है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम देखेंगे एक प्राचीन विद्वान डैश डैश उत्साहित करेंगे, ये हमें क्या करना है, हिंट्स के रूप में डाल देना है। एक शुरू के एक से दो अक्षर लेना है गद्यांश का और लास्ट के एक से दो अक्षर लेना है, ठीक है। तो लास्ट के एक से दो अक्षर उत्साहित करेंगे तो हमने इसको ले लिया। अब यहाँ पे हमें आना है नोट ये आंसर शीट पे, और यहाँ पे हम कर रहे हैं कितना, 21 नंबर, जिसे हमें फिलअप करना है इस बॉक्स में। एंड फिलअप करने के बाद ये हमने हिंट्स डाला, एंड हिंट्स डालने के बाद हमें यहाँ पे संदर्भ डाल देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप रेफरेंस डाल दिया और रेफरेंस के बाद आपको क्या करना है, इसके नीचे ब्लैक पेन लेना और इस तरह से दो लाइनिंग कर देनी है। एंड संदर्भ डालना है प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी को ब्लैक पेन से राइट करना है, ठीक है, कि गद्य खंड में संकलित मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। मित्रता को ब्लैक पेन से, इस पाठ के जो लेखक है वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं, ठीक है। इतना हम डाल दिया। अब हमको क्या करना है, इसमें नेक्स्ट देगा रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। किसकी, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि रेखांकित अंश की व्याख्या किसकी व्याख्या करना है, ये जिन शब्दों के नीचे इस तरह का रेखा खींचा हुआ है, ठीक है, यहां से लेकर आप देखोगे कि हमारे यहां तक क्या किया गया है, शब्दों के नीचे एक रेखा खींची गई है। केवल सिंपल इसी का हमें अपने शब्दों में व्याख्या करना होता है, न कि पूरे का, ठीक है। तो हम इसी की व्याख्या करेंगे, हेडिंग डालेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या। इसका भी हमें दो ही नंबर मिलने वाले हैं। तो हमने यहाँ पे डाला रेखांकित अंश की व्याख्या। सच्ची मित्रता उत्तम जीवन निर्वाह में बहुत सहायक सिद्ध होती है, ठीक है, इसका हमें व्याख्या करना है। सच्चे मित्र की तुलना में उत्तम वैद्य से किया गया जा, किया जा सकता है। वैद्य हमें अपने कार्य में कुशल और जानकार होता है, उसी तरह सच्चा मित्र अपने मित्र की अच्छाई और बुराइयों को परख कर कुशलतापूर्वक बुराइयों से मुक्त कराने और उसकी अच्छाइयों को बढ़ाने में सहयोग प्रदान करता है। इतना ही हमें व्याख्या करना था, सिंपली हमने इसकी व्याख्या कर ही डाली, ठीक है। इस तरह से आपको अपने शब्दों में लिखना है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन वॉच करते हैं। नेक्स्ट आपका है, ठीक है, हमें अपने मित्रों से कौन सी आशा रखनी चाहिए, ठीक है। आप भी, आपके भी मित्रों के, आप अपने मित्रों से कैसी आशा रखते हो? ये नहीं आशा रखते हो ना कि हमको खर्चा करे, हमें हमारे ऊपर हमें कुछ खिलाए पिलाए, ऐसी आशा नहीं रखनी चाहिए, ठीक है। आशा कैसा रखना चाहिए, हमें अपने मित्रों से आशा रखनी चाहिए कि हमें उत्तम संकल्पों से हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे। जब हम कुमार्ग पे पैर रखेंगे तब वो हमें सचेत करेंगे, ये हमें आशा रखनी चाहिए। लेकिन आज के जो मित्र होते हैं वो सोचते हैं कि यार हमें खर्च करेगा, ठीक है, हमारे ऊपर कुछ न कुछ खर्च करेगा, मार्केट में ले जाकर कुछ खिलाएगा पिलाएगा, ऐसी आशा नहीं रखनी चाहिए। हाँ, भले ही मजाक में चलता है, ठीक है। इसका आंसर आपको इस तरह से लिखना है, हमें अपने मित्रों से आशा करनी चाहिए कि वे हमें हमारे दोषों त्रुटियों से हमें सतर्क करें, बचाएं, हमें सत्य और मर्यादा के भाव से पुष्ट रखें, सदैव कुमार्ग के प्रति हमें सचेत करें, ठीक है। जब भी हम कुमार्ग पे पैर रखें तो हमें सचेत करें। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन। इसके बाद यहाँ पे देखते हैं, ये है, ठीक है, दे रखा है अथवा। इसके बाद यहाँ पे अथवा है, आज विज्ञान मनुष्यों के हाथ में अद्भुत और अतुल शक्ति दे रहा है। ये भी जो है आपका गद्यांश वेरी वेरी इंपॉर्टेंट गद्यांश है। उसका उपयोग एक व्यक्ति और समूह के उत्कर्ष और दूसरे व्यक्ति और समूह के गिराने में होती ही रहेगा। इसलिए हमें उस भावना को जागृत रखना होगा और जागृत रखने के लिए कुछ ऐसे साधनों को भी हाथ में रखना होगा जो अहिंसात्मक त्याग भावना को प्रोत्साहित करेंगे और भोग भावना को दबाए रखेंगे, ठीक है। ये नैतिक अंकुश के बिना शक्ति मानव के लिए हितकर नहीं होता। वह नैतिक अंकुश या चेतना या भावना ही दे सकती है, वह वही उस शक्ति को परिमित भी कर सकती है और उसे उपयोग को नियंत्रित भी कर सकती है। अब ये आपने पढ़ा, आपको इसमें क्या बताना है, इसका संदर्भ, ठीक है। संदर्भ आप कैसे लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित, ठीक है। ये किस पाठ से लिया गया ये लिखना है आपको। तो ये आपका लिया गया भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया और इसके जो लेखक है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये दो चीजें मिल गई कि ये जो है आपका भारतीय संस्कृति पाठ से लिया गया है और इसके जो लेखक है वो कौन है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी है। तो ये आपको तैयार कर लेना है और इसके लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। अब हमें व्याख्या किसकी करनी, ये जहां से पाई खींचा गया शब्दों के नीचे ये रेखांकित अंश की व्याख्या अपने शब्दों में करनी है। तो हमारा 22 नंबर है कि निम्नलिखित किसी एक पद्यांश पर आधारित दिए गए प्रश्नों का आपको उत्तर देना है, ठीक है। मानुष हो तो वही रसखानी बसो ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, जो पशु हो तो कहाँ बसे मेरो चरो चीत नंद की धेनु मझारन, पाहन हो तो वही गिरी को जो धर्यो कर छत्र पुरंदर धारन, जो खगो तो बसेरो करो मिली कालिंद कुल कदम की डारन, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको संदर्भ पूछेगा 2 नंबर में, एंड संदर्भ लिखने के लिए आपको पाठ का नाम एंड लेखक का नाम पता होना चाहिए, ठीक है। इस पाठ के जो पाठ का नाम है वो है पद के सवैये से लिया गया है, ठीक है, पद के सवैये से लिया गया है एंड इसके जो लेखक है वो आपके रसखान जी हैं, ठीक है, जो कि रसों के खान हुआ करते थे। अब इसको हमें क्या लिखना है, सबसे पहले इसका संदर्भ लिखना है, इसको हमें आंसर शीट पे लिखनी है। संदर्भ के लिखने से पहले हमको क्वेश्चन नंबर डालना पड़ेगा और इसके कुछ हिंट्स डालने पड़ेंगे। हिंट्स के लिए शुरुआत के 1 से 2 अक्षर लेंगे और लास्ट के 1 से 2 अक्षर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिया प्रश्नोत्तर संख्या 22, पद हमने डाला, पद कर रहा हूं तो मानुष हो, ठीक है, मानुष हो आपके 1 से 2 अक्षर हमने लिया एंड लास्ट है कि डारन, तो हमने यहाँ पे डारन भी ले लिया, ठीक है। लेने के के बाद हमें संदर्भ लिखना है। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित सवैये नामक पाठ से लिया गया है। इस पाठ की जो रचयिता है वो स्वयं रसखान जी हैं, ठीक है।
अब हमें रेखांकित अंश की व्याख्या करने के लिए बोल रहा है, यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। देखो रेखांकित यहाँ से यहाँ तक शब्दों के नीचे रेखा खींचा हुआ, इसकी हमें व्याख्या करना है। मानुष हो तो वही रसखाने, यानी यहाँ पे जो रसखान जी है ना वो क्या किए, गोकुल गांव का वर्णन किए हैं। वो कहते कि यदि मन, मैं मनुष्य हूँ तो वही गोकुल के गांव का मनुष्य हूँ, बसो ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, ठीक है। और मैं गोकुल गांव में जन्म लूं, गोकुल गांव में बसू, जो पशु हो तो कहाँ बसो मेरो, अगर मैं पशु होता हूँ तो मैं उन्हीं यानी कि उसी गोपाल के पशुओं का पशु बनूं, ठीक है, यानी उसके गोपाल के ही पशु बनूं। चरो चित निंद चित नंद की धेनु मझारन, और मैं उन्हीं जो श्री कृष्ण इनके गायों के बीच चरा करूं, ठीक है। इसकी यही व्याख्या होगी। तो यहाँ पे हमने लिखा है रेखांकित अंश की व्याख्या प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहता है कि श्री कृष्ण के अनन्य भक्त कवि रसखान कहते हैं कि हे ईश्वर, यदि मैं अगले जन्म में मनुष्य बनूं तो मैं गोकुल में निवास करूं, यदि पशु बनूं और मेरे बस की बात हो तो मैं ब्रज के गोकुल में निवास करूं, यदि पशु बनूं और मेरा बस की बात हो तो मैं नित्य प्रति नंद की गायों के बीच चरा करूं। अब इसके बाद यहाँ पे पूछ रखा है आपका आ, कालिंद कुल कदम की डारन पंक्ति में कौन सा अलंकार है, ठीक है। हमने बताया कि कौन सा अलंकार यहाँ पे होगा, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। एक आध चीज आप अपने से करोगे, खोजोगे तो आपको चीजें लंबे समय तक याद रहेगी, ठीक है। अथवा अगर ये नहीं आता तो यहाँ पे है फूल गिरते सूल सिर ऊंचा लिए हैं, रसों के अभिमान को नीरस किए हैं, खून हो जाए न तेरा देख पानी, मरण का त्योहार जीवन की जवानी, ठीक है। तो आप जानते हो कि इसके जो पाठ का नाम है वो किस शीर्षक से लिया गया है, वो जवानी शीर्षक से लिया गया है, ठीक है, ये आपने पढ़ा होगा। एंड यहाँ पे ये लेखक जो है वो माखनलाल चतुर्वेदी है। पाठ का नाम आपका जवानी होगा और इसके लेखक का नाम माखनलाल चतुर्वेदी होगा, ठीक है, माखनलाल चतुर्वेदी। तो ये आपको लिख लेना माखनलाल चतुर्वेदी। अब नेक्स्ट है, इसमें आपको संदर्भ लिखना है। संदर्भ के लिए ये पाठ का नाम और लेखक का नाम, रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। खून हो जाए न तेरा देख पानी, मरण का त्योहार जीवन की जवानी, इसकी आपको क्या करना है, व्याख्या अपने शब्दों में कर देना है, ठीक है। एंड तेईस नंबर क्वेश्चन आता है कि दिए गए संस्कृत गद्यांशों से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। इसके लिए आपको पांच नंबर मिलेंगे, दो नंबर मिलेंगे आपको संदर्भ लिखने का, एंड तीन नंबर आपको मिलेगा हिंदी में अनुवाद करने का, ठीक है। तो यहाँ पे हम कर लेते ऐसा नगरी भारतीय संस्कृत संस्कृत भाषा यश केंद्र स्थलम अस्ति। यह जो नगरी है यह भारतीय संस्कृतों की नगरी है और यहाँ की संस्कृत भाषा जो है केंद्र स्थल है। इसकी व्याख्या में नो आंसर शीट पे करना है तो हम आइए कर लेते हैं। यहाँ पे हमने डाला प्रश्नोत्तर संख्या तेईस।
संस्कृत गद्य, ठीक है। ऐसा नगरी डैश डैश कार्य, शुरुआत के एक से दो शब्द और लास्ट के एक से दो शब्द हमने ले लिया। एंड लेने के बाद हमें संदर्भ लिखना है सबसे पहले दो नंबर में। तो प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत गद्य में संकलित वाराणसी नामक पाठ से लिया गया, ठीक है। ये तो आप जान ही रहे हो अस्माका संस्कृति व ऐसा नगरी वाला जो चैप्टर है वो भारतीय संस्कृति नामक सॉरी वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है, ठीक है। अब हमें हिंदी में अनुवाद करना है। यह नगरी भारतीय संस्कृति और उसका संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। यहीं से संस्कृत साहित्य और संस्कृति का प्रकाश सब जगह फैला था। मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहाँ आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया तथा वह उनके ज्ञान से ऐसा प्रभावित हुए कि उसने उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में कराया, ठीक है। तो ये इसका पूरा का पूरा उत्तर हो गया, ठीक है। यहाँ पे अतएव युम संस्कृत वाग्मस्य संस्कृत आलोक सर्वत्र प्रस्तुति मुगल युवराज दारा शिकोह अत्रागत्य भारतीय दर्शन शास्त्राणाम अध्ययन अक्रोध, ठीक है। ये इसकी पूरी हमने हिंदी में अनुवाद किया। अगर ये चीजें नहीं आती तो यहाँ पे अथवा देता है, ठीक है। मानव जीवन से संस्करण संस्कृति अस्माक प्रोजा मानव जीवन संकर्तु महांतम प्रयत्नम अकुर्तुम ते अस्माक जीवन से संस्करणायम यान आचारा आचारान विचारान च आदर्शन तत् सर्वस्वम अस्माक संस्कृति, ठीक है। ये इसके लिए भी आपको संदर्भ लिखना पड़ेगा और ये जो चीजें लिया गया है ये किस पार्ट से लिया गया है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, ठीक है। तो ये आपका लिया गया है भारतीय संस्कृति नामक पार्ट से लिया गया है, ठीक है। किस पार्ट से लिया गया है? भारतीय संस्कृति पार्ट से लिया गया है एंड इसकी आपको व्याख्या करना है, ठीक है। नेक्स्ट है कि दिए गए संस्कृत पद्यांशों से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कि सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्, कोई भी दुख का भागी ना हो। इसका हमें क्या लिखना है? संदर्भ लिखना है और इसका हिंदी में अनुवाद करना है। इसके लिए भी आपको पांच नंबर मिलेंगे। तो ये हम आंसर शीट पे चलते हैं। यहाँ पे जो आपका भारतीय सर्वे भवन्तु सुखिनः होगा, प्रश्नोत्तर संख्या चौबीस होगा एंड संस्कृत पद डालेंगे सर्वे भवन्तु डैश डैश भवेत्। संदर्भ की प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के अंतर्गत भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है, ठीक है। अब इसका हम हिंदी में अनुवाद करेंगे तो सब सुखी हो, सब रोग रहित हो या निरोग हो, सब कल्याण को देखे, कोई भी दुख न हो, यानी किसी कोई भी दुख का भागी न हो, अर्थात सभी कल्याण की कामना की गई है, ठीक है। सभी के कल्याण की कामना इसमें की गई है। तो ये हमारी संस्कृति है, भारतीय संस्कृति, ये इसका आंसर हो गया। एंड नेक्स्ट अथवा, ठीक है, बंधन मरणम वापी जीव वापी पराजय उभयत सम वीर वीर भावो ही वीरता, ठीक है। तो ये आपका वीर वीर पूज्यत नामक पाठ से लिया गया है। अब इसकी भी व्याख्या आपको हिंदी में करनी है, इसके लिए भी आपको फाइव मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट देख लेते हैं हम क्वेश्चन। तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव नंबर आपका क्वेश्चन दे रखा है। ये होता है अपने अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों से किसी एक प्रश्न का उत्तर लिखे, ठीक है।
तो यहाँ पे ये आपके डिस्ट्रिक्ट वाइज होता है, आपको इसका अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है। इससे मैं इजीली बता पाऊँ कि आपको अपने जिले में क्या पढ़ना है और क्या लिखना है और इसमें से कौन सा खंड का आपको करना है कि आपको अच्छे मार्क्स मिले। तो इसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम कमेंट करना है। ये सभी डिस्ट्रिक्ट वाइज होते हैं, ठीक है। एंड यहाँ से शुरू होता है आपका 26 नंबर। 26 नंबर का क कहता है आपसे कि निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय दीजिए तथा उनकी एक प्रमुख रचना का नाम लिखिए। जीवन परिचय लिखने के लिए 3 नंबर एंड प्रमुख रचना का नाम लिखने के लिए 2 नंबर। यहाँ से टोटल आपके 5 मार्क्स कलेक्ट होंगे, ठीक है। तो इसे आपको मिस नहीं करना। जयप्रकाश भारती दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर, डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय है। तो हम यहाँ पे देखने वाले हैं जयप्रकाश भारती जी का जीवन परिचय। सबसे पहले हमको डालना है जयप्रकाश भारती जी का जीवन परिचय, जीवन परिचय हेडिंग, ठीक है। अब देखो इसका जीवन परिचय कैसे लिखना। युवा पत्रकार उदीयमान लेखक जयप्रकाश भारती का जन्म सन 1936 ईस्वी में मेरठ उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनके पिता श्री रघुनाथ सहाय एडवोकेट मेरठ के प्रमुख समाज सेवी थे। मेरठ से बीए बीएससी की परीक्षा उत्तीर्ण कर अपने छात्र जीवन में आपने अनेक समाज सेवी संस्थाओं में भाग लेना प्रारंभ कर दिया। मेरठ में साक्षरता प्रसार के कार्य में आपका महत्वपूर्ण योगदान रहा। आपने हिंदी पत्रकारिता जगत में वैज्ञानिक साहित्य का निर्माण किया जो युवकों, युवकों को प्रेरणास्पद है। आप अनेक वर्षों तक साप्ताहिक हिंदुस्तान के सह संपादक रहे। आप काफी समय तक प्रसिद्ध बाल पत्रिकाओं के संपादक भी रहे। 5 फरवरी 2005 को आपका निधन हो गया, ठीक है। प्रमुख रचनाएं हिमालय की पुकार, अनंत आकाश, अथाह सागर, देश हमारा देश हमारा, चलो चांद पर चले आदि इनकी प्रमुख रचना है। इस तरह से आपको इनका रचनाएं लिखना है, तब जाकर आपको यहाँ से 5 नंबर कलेक्ट होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ से आपका आ जाता है ये 26 का ख, ठीक है। निम्नलिखित कवियों में से किसी एक का कवि का जीवन परिचय दीजिए तथा उनकी एक प्रमुख रचनाओं के नाम लिखिए। यहाँ पे हमने किसका देखा, लेखक का, यहाँ पे हम देखेंगे कवि का। इधर का तुलसीदास का लिख सकते हो, महादेवी वर्मा का, अशोक वाजपेयी जी का। हम यहाँ पे देखने वाले तुलसीदास जी का जीवन परिचय, ठीक है। तो सबसे पहले आपको प्रश्नोत्तर संख्या 26 का ख डाल देना है, गोस्वामी तुलसीदास हेडिंग डालनी है, ठीक है। जीवन परिचय तो कैसे लिखना, भक्ति काल के सर्वश्रेष्ठ कवि तुलसीदास जी का जन्म सन 1532 ईस्वी को बांदा जिले के राजापुर नामक गांव में हुआ था, ठीक है। इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे तथा माता का नाम हुलसी था। इनका बचपन का नाम रामबोला था। ये सरयू पारिण ब्राह्मण थे। इनके माता पिता इन्हें बचपन में ही त्याग दिए थे। तब स्वामी नरहरिदास ने इनका पालन पोषण किया। इनका विवाह रत्नावली से हुआ था। ये अपनी पत्नी के प्रेम में बहुत ही अनुरुक्त रहते थे, लेकिन पत्नी के डांट के कारण इनके मन में वैराग्य उत्पन्न हो गया और ये काशी में चले गए। इनका जीवन काशी, अयोध्या और चित्रकूट में अधिक बीता। इनकी मृत्यु सन 1623 ईस्वी के काशी के अस्सी घाट पर हो गई। इस तरह से आपको जीवन परिचय लिखना है।
इन सब चीजों का ध्यान देना है कि जन्म ब्लैक पेन से रहे, स्थान रहे, अगर इनका कुछ नाम है माता पिता का तो वो ब्लैक से रहे, ठीक है। इनकी पत्नी का नाम, इनकी कुछ प्रमुख रचनाओं के नाम, इनकी मृत्यु ब्लैक पेन से रहना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कितना नंबर कलेक्ट कर लिया, 5 नंबर यहाँ से कलेक्ट कर लिया, ठीक है। एंड नेक्स्ट आपका है कि अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया, इसके लिए आपको 2 नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो आपको कोई 2 आसान श्लोक देख लेना है, उसे तैयार कर लेना है। एंड नेक्स्ट 28 नंबर क्वेश्चन आता है कि किसी विद्यालय के प्रबंधक को हिंदी प्रवक्ता के रिक्त पद पर अस्थायी नियुक्ति हेतु एक प्रार्थना पत्र लिखिए, जो कि 4 नंबर का प्रार्थना पत्र आपके बोर्ड एग्जाम में आ रहा है, ठीक है। इसको कैसे लिखना है यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको सेवा में डालना है एंड प्रबंधक महोदय डीएवी इंटर कॉलेज कानपुर नगर, विषय हिंदी प्रवक्ता के पद पर नियुक्ति हेतु मान्यवर, ठीक है। तो यहाँ से मान्यवर या महोदय आप लिख सकते हो। 22 फरवरी 2024 के दैनिक अमर उजाला में प्रकाशित आपके विज्ञापन के संदर्भ में मैं हिंदी प्रवक्ता पद हेतु अपना प्रार्थना पत्र आपको सेवा में प्रेषित कर रहा हूँ, ठीक है। विषय सबसे पहले डालना है, विषय हिंदी प्रवक्ता के पद पर नियुक्ति हेतु, ये काफी इंपॉर्टेंट होती है। मेरी शैक्षणिक योग्यता का विवरण निम्नलिखित है। अपने हाई स्कूल में कितना नंबर प्राप्त किया, नंबर भी लिखना, परसेंटेज भी लिखना है और किस स्कूल से किया ये भी लिखना है, ठीक है। इंटरमीडिएट, बीए, बीएड कितने कितने परसेंटेज बने थे, कितना अंक आया था, कौन सा कॉलेज था, ठीक है। और इसके बाद आपको लिखना है, अपने विद्यार्थी जीवन में मैंने विद्यालय की सांस्कृतिक और साहित्यिक गतिविधियों में उत्साह के साथ भाग लिया और वाद विवाद प्रतियोगिता में अंतर विश्वविद्यालय शील्ड भी प्राप्त की। मैं 2015 से एसडी इंटर कॉलेज कानपुर में हिंदी प्रवक्ता के रूप में कार्य कर रही हूं, परंतु यह स्थान अस्थायी है। आपसे निवेदन है कि मेरी शैक्षणिक योग्यता के ऊपर विचार करते हुए मुझे अपने कॉलेज में सेवा अवसर प्रदान कीजिए। मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ कि मैं अपने परिश्रम, कार्य क्षमता एवं अध्यापन कार्य से अपने छात्रों को सदैव संतुष्ट रखूंगी और आपको भी किसी भी प्रकार की शिकायत का अवसर नहीं दूंगी। भवदीय कोमल गुप्ता चौवन, यशोदा नगर, कानपुर, दिनांक 22 फरवरी 2024, संलग्न प्रमाण पत्रों की साहित्य प्रतिलिपि, ठीक है। यहाँ पे ये होता है कि आप अपने जो भी रिजल्ट वगैरह हो गए उनकी प्रतिलिपि यानी टू कॉपी देनी पड़ती है, ठीक है। तो ये चीजें होगी। अब यहाँ से इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अगर ये नहीं आता तो अथवा देता है कि प्रदूषण निवारण तथा पर्यावरण की सुरक्षा हेतु जिला अधिकारी को एक आवेदन पत्र लिखिए, ठीक है। इसको भी आपको तैयार कर लेना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एंड नेक्स्ट 29 नंबर क्वेश्चन आ जाता है आपका कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों का संस्कृत में उत्तर दीजिए। अलछेंद्र पुरकेन पुरोकेन वावेन हर्षिता अभवत, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी, इन सभी के आंसर हम आंसर शीट पे देख लेते हैं। यहाँ पे है पहला क्वेश्चन कि अलछेंद्र पुरोकेन भावेन हर्षिता अभवत, ठीक है। तो यहाँ पे हम पहला डालेंगे इस तरह से, एंड पहला डालेंगे अलछेंद्र पुरु राजस्य वीर भावेन हर्षिता अभवत, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन की प्रहेलिकाय किम उत्तरम आसीत, तो प्रहेलिकाय पत्रम उत्तरम आसीत।
प्रहेलिकाय पत्रम उत्तरम आसित, ठीक है, दूसरा नंबर है तो दूसरा नंबर आपको इस तरह से डाल देना है। एंड तीसरा क्वेश्चन है कि उपेक्षाएं किम वर्धते, ठीक है, उपेक्षा से क्या हमें मिलती है, तो उपेक्षा रिपु वर्धते, उपेक्षा से रिपु बढ़ते हैं। एंड नेक्स्ट है कि भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, भारतीय संस्कृति की मूल क्या है, विश्वस्य श्रेष्ठा ईश्वर एक एव अस्ति इति भारतीय संस्कृति मूलम अस्ति, ठीक है, विश्व की कल्याण करने वाला जो ईश्वर है वो एक है, यही भारतीय संस्कृति का मूल है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, तीस नंबर आ जाता है लास्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए, ठीक है, सत्संगति का महत्व, किसी मेले का आंखों देखा वर्णन, देश के प्रति हमारा कर्तव्य, मेरा प्रिय नेता, ठीक है, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है। और ये आपने अपने गांव घर में मेला भी देखा होगा, शहर में भी मेला देखा होगा, उसी के बारे में आपको सिंपली लिखना होता है। कैसे लिखना ये चीजें मैं आपको लिख कर बताऊंगा। देखो सबसे पहले कि किसी मेले का आंखों देखा वर्णन आपको हेडिंग डालनी है। रूपरेखा में मेले का महत्व, मेले का वर्णन, मेले का प्रभाव, मेले का स्थान, मेले का जगह, ये सब चीजें डालनी है आपको रूपरेखा में। मेले अथवा प्रदर्शनी किसी देश व समाज की सांस्कृतिक दूत दूत है जो उसकी जीवन के यथार्थ की झांकी पेश करते हैं। जनजीवन में इनका महत्वपूर्ण स्थान होता है। हमारे देश भारत में एक विशाल और महान देश है, ठीक है, यह सांस्कृतिक रूप से संपन्न देशों में गिना जाता है। भारतीय में समय समय पर तथा स्थान स्थान पर मेले का आयोजन होता रहता है। ये मेले देश की सामाजिक, धार्मिक एवं सांस्कृतिक परंपराओं से जुड़े होते हैं, इसलिए जन सामान्य में ये मेले उत्साह, उल्लास एवं उमंग का संचार करते हैं। साथ ही मनोरंजन के साधन के रूप में भी इनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग का एक प्रमुख नगर है मेरठ। वहां मेरे चाचा जी रहते हुए प्रायः दिल्ली आते रहते हैं और हमारे साथ ही ठहरते हैं। पिछले वर्ष वे होली के अवसर पर एक सप्ताह हमारे साथ रहे। तो लौटते समय भी मुझे नौचंदी का मेला दिखाने के लिए अपने साथ मेरठ ले गए, ठीक है, काफी फेमस है मेरठ का नौचंदी मेला। कुछ दिनों बाद वहां नौचंदी का मेला शुरू हुआ। मेरठ में इस मेले की खूब धूमधाम थी। नौचंदी का मेला उत्तर भारत का महत्वपूर्ण मेला माना जाता है। यह प्रतिवर्ष मार्च अप्रैल में मेरठ नगर में आयोजित किया जाता है। इसके लिए एक स्थान निश्चित है। लगभग 10 से 15 दिन तक नगर में मेले की खूब धूमधाम रहती है। मैं भी चाचा जी के साथ कई बार मेला देखने गई। मेले का प्रवेश द्वार शंभुनाथ गेट के नाम से प्रसिद्ध है। यह द्वार बहुत आकर्षक ढंग से सजाया गया था। गेट से होकर हमने मेले के मैदान में प्रवेश किया। यहाँ चारों ओर दुकान की सजी दुकानें सजी थी। दुकानों पर हर प्रकार का सामान बेचा जा रहा था। रात्रि के समय मेले का बाजार बिजली की रोशनियों से जगमगा रहा था। लोग अपनी आवश्यकता की वस्तुएं खरीद रहे थे। चाचा जी भी हमें एक अल्पाहार गृह में ले गए, जहां हमने आइसक्रीम खाई, चाट पकौड़े और गोलगप्पे वाली की दुकानों पर महिलाओं की भीड़ थी, ठीक है, गोलगप्पे तो आप जान रहे महिलाओं लड़कियों की भीड़ रहती ही रहती है, ठीक है।
मेले में रोशनी और सफाई का प्रबंधक देखने योग्य था। मेले में मनोरंजन की सामग्री, झूले की सर्कस आदि भी थे। इस मेले की एक विशेषता यह थी कि यहाँ विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जाता था। किसी दिन कभी सम्मेलन तो किसी दिन मुशायरा तथा कभी नाटक तो कभी कव्वाली दर्शकों के आकर्षण का केंद्र बना हुआ था। पुलिस विभाग सतर्कतापूर्वक मेले की व्यवस्था बनाए रखता था। बाल चर संगठन और सेवा समिति आदि भी सेवा कार्य में संलग्न रहते थे। इसके अतिरिक्त अग्निशमन दल की गाड़ियां भी हर समय तैयार रहती थी। परिवार नियोजन, कृषि विभाग, जन कल्याण विभाग आदि के कैंप भी लगे रहते थे जो जनता की सेवा करते थे। संस्कृति एवं सांप्रदायिकता एकता की दृष्टि से मेले की विशेष भूमिका है। यहाँ चंडी देवी का मंदिर है तो साथ ही वाल्मीकि की मजार भी है। उनके अनुयायी यहाँ आकर अपने विश्वास और आस्था के अनुसार पूजा पाठ करते हैं। इस प्रकार यह मेला हिंदू मुस्लिम एकता का भी प्रतीक है। इस तरह से आपको लिखना है हेडिंग डाल डालकर। तो ये वीडियो यहाँ पे पूरी वीडियो एंड होती है। एंड एंड होने के बाद आपको 70 नंबर लाना है, ठीक है। इसके लिए हमारे चैनल पे सभी प्रकार के मॉडल पेपर कराए जा रहे हैं और आपको कम से कम 3 वायरल पेपर तैयार कर लेना है हिंदी का, ठीक है। कितने वायरल पेपर? 3, तब जाकर आपको बोर्ड एग्जाम में 70 नंबर आएगा। अदरवाइज अगर आप एक तैयार करते हो तो आपके 70 नंबर आने की उम्मीद नहीं है, कम नंबर आएंगे। तो आप 3-4 मॉडल पेपर को तैयार कीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।